हेलो फ्रेंड्स, मूवीज़ मंत्रा में आप सबका स्वागत है। आज इस मूवी के बारे में मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ, उसका नाम है Killing Me softly, जो कि रिलीज़ हुई थी साल 2002 में। यह फिल्म Erotic सस्पेंस थ्रिलर होने के साथ साथ एक कमाल की मूवी है, जिसमें story की मेन कैरेक्टर अपने साथ होने वाली घटनाओं को बयां करती है। तो बिना किसी देरी के इस मूवी के एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। मूवी की स्टार्टिंग में कुछ पर्वतारोहियों को दिखाया जाता है जो कि एक पहाड़ पर चढ़ रहे होते हैं। तभी अचानक बर्फ़ के बड़े-बड़े गोले उन पर गिरने लगते हैं, जिससे सभी पर्वतारोही उसी में दब जाते हैं। फिर मूवी में एक एलिस नाम की लड़की को दिखाया जाता है जो अपने boyfriend के साथ लंदन में रहती है। एलिस का मानना है कि वह अपने boyfriend और उसकी सिक्योर जॉब के साथ बहुत खुश है, लेकिन एक दिन उसकी मुलाकात एक मिस्टीरियस stranger से होती है, जिसे देखकर वह उसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगती है और वह आदमी भी पहली नज़र में एलिस को पसंद करने लगता है और एलिस का पीछा करते हुए उसके ऑफिस तक पहुंच जाता है। एलिस को ऑफिस में जाते हुए देखकर वह आदमी उसी के ऑफिस के सामने एक बुक शॉप में चला जाता है। एलिस भी उस आदमी को बुक शॉप में जाते हुए देख लेती है। उस दिन एलिस का मन ऑफिस के काम में बिल्कुल नहीं लगता है और वह बार-बार उसी आदमी के बारे में सोचने लगती है और आखिर में उस मिस्टीरियस stranger से मिलने का मन बना लेती है। फिर वह लंच टाइम में उस stranger के पास जाती है। जब वह बुक शॉप के बाहर से उसे देख रही होती है तभी वह आदमी एलिस को देख लेता है और एक टैक्सी को रोककर एलिस को उसमें बैठने के लिए इनवाइट करता है। एलिस भी अपनी मर्जी से उस आदमी के साथ टैक्सी में बैठकर उसके घर चली जाती है। फिर वहाँ वे दोनों पैशनेट तरीके से इंटीमेट होते हैं। एलिस उस stranger से इतनी ज़्यादा अट्रैक्ट हो गई थी कि अगले दिन वह उस आदमी को ढूंढते हुए उसी बुक शॉप पे जाती है। वहाँ उसे उस stranger की एक फ़ोटो दिखाई देती है। बुक शॉप में काम करने वाला आदमी उसे बताता है कि इस फ़ोटो में जो आदमी दिखाई दे रहा है उसका नाम एडम है। वह एक माउंटेन क्लाइंबर है और उसने लास्ट ईयर छः लोगों की जान बचाई थी, जिस वजह से उसके ऊपर यह बुक लिखी गई है। अब एलिस एडम से और भी ज़्यादा इम्प्रेस हो जाती है और एडम के घर जाती है, जहां वह फिर से एडम के साथ इंटीमेट होती है और फिर एडम से उस इंसिडेंट के बारे में पूछती है। एडम उसे बताता है कि उस हादसे में बहुत से लोगों की जान चली गई थी, जिसमें वह सिर्फ छः लोगों को ही बचा पाया था। उन लोगों में उसकी गर्लफ्रेंड की भी डेथ हो गई थी। यह सुनकर एलिस एडम के साथ ही रहने का डिसीजन लेती है। रात में वह डरते डरते अपने boyfriend को ब्रेकअप के लिए कहती है, जिस वजह से उन दोनों के बीच काफ़ी झगड़ा होता है और वह अपने boyfriend का घर छोड़कर एडम के घर जाती है। वहाँ उसे एक stranger लड़की दिखाई देती है, जिसे देखकर वह सोचती है कि एडम ने उसे चीट किया है, लेकिन वह लड़की एलिस से कहती है कि उसे चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वह एडम की सिस्टर है और उसका नाम डेबोरा है। यह जानकर एलिस बहुत खुश होती है। डेबोरा एलिस को एडम के घर का एड्रेस देती है, जब एलिस वहां जाती है तो उसे वहां एडम नहीं मिलता, इसलिए वह उसके घर के बाहर बैठकर उसका इंतजार करने लगती है। जब एडम घर आता है तो वह एलिस को वहां देख के बहुत खुश होता है और फिर से वे दोनों इंटीमेट होने लगते हैं। अगली सुबह एडम का इंटरव्यू लेने के लिए एक रिपोर्टर आती है। एडम एलिस को उस रिपोर्टर से मिलवाता है। फिर एलिस ऑफिस जाने के लिए रेडी होती है और अपने कपड़े ढूंढने लगती है। तभी उसे वहाँ एक लॉक्ड कबोर्ड मिलता है और उसे उसकी चाबी भी दिखाई देती है, लेकिन वह उसे इग्नोर करके अपने कपड़े चेंज करने के लिए चली जाती है। थोड़ी देर बाद दिखाया जाता है कि एलिस अपनी बेस्ट फ्रेंड को एडम और उसके रिलेशनशिप के बारे में बता रही होती है। तब उसकी फ्रेंड कहती है कि क्या सच में वह एडम को प्यार करती है या फिर वह एडम से सिर्फ अट्रैक्ट है। तो एलिस कहती है कि वह सच में एडम से प्यार करती है, लेकिन उसकी फ्रेंड इन बातों पर बिलीव नहीं करती है। एलिस अपनी फ्रेंड को एडम से मिलने के लिए कहती है। जब वे दोनों जा रहे होते हैं तो रास्ते में एक चोर एलिस का पर्स चोरी कर लेता है। उसी टाइम एडम वहां से जा रहा होता है। वह उस चोर को देख लेता है और उसका पीछा करके उसे बहुत मारता है। एडम को इतने गुस्से में देखकर एलिस उसे रोकती है। देन एडम एलिस को शादी के लिए प्रपोज करता है। यह सुनकर एलिस तुरंत शादी के लिए हाँ बोल देती है। उसके बाद एलिस को कोई लेटर भेजता है जिसमें लिखा होता है कि एडम उसके लिए बिल्कुल भी सही इंसान नहीं है और वह शादी करने में बहुत जल्दबाजी कर रही है। वह अपने इस डिसीजन को एक बार और गौर कर ले। यह पढ़कर एलिस थोड़ी परेशान हो जाती है और वह उस लेटर को एडम को दिखाती है। एडम एलिस से कहता है कि यह सब बकवास है, वह इन सब पे ज़्यादा ध्यान ना दे। फिर वे दोनों चर्च में जाके शादी कर लेते हैं। एडम एलिस को अपने फेवरेट स्टैचू के पास ले जाता है और एलिस की कुछ न्यूड फोटोज क्लिक करता है। उसके बाद गन से हवा में फायर करता है। फिर वह उस गन को वहीं एक बॉक्स में रख देता है और एलिस को अपनी फेवरेट जगहों पर घुमाता है। साथ ही वे अपना हनीमून भी वहीं मनाते हैं। जब वे अपने हनीमून से वापस आते हैं तो एलिस को अगेन एक लेटर मिलता है जिसमें लिखा होता है कि उसने एडम से शादी करके बहुत बड़ी गलती की है। यह पढ़कर एलिस को बहुत गुस्सा आता है क्योंकि उसे लगता है कि उसका एक्स बॉयफ्रेंड ही उसे इस तरह के लेटर्स भेज रहा है। इस वजह से वह अपने एक्स बॉयफ्रेंड के घर कॉल करती है और सामने से एक लड़की की आवाज़ आती है जिससे बात करके एलिस को पता चलता है कि उसकी बेस्ट फ्रेंड अब उसके एक्स बॉयफ्रेंड के साथ लिव इन में रहती है। यह पता चलने के बाद वह श्योर हो जाती है कि उसका एक्स बॉयफ्रेंड यह सब नहीं कर रहा। उसके बाद एडम एलिस को एक पार्टी में ले जाता है जिसमें एडम की सिस्टर डेबोरा भी आई हुई होती है। जब एडम अपनी फ्रेंड से बात कर रहा होता है तो एलिस को वहाँ थोड़ा अनकंफर्टेबल फील होता है, इसलिए वह एक रूम में चली जाती है। तभी वहाँ डेबोरा आ जाती है और वह एलिस को एक खूबसूरत नेकलेस पहनाती है। जब वे दोनों रूम से निकलते हैं तो एडम एलिस के गले में उस नेकलेस को नोटिस करता है। अगली सुबह जब एलिस ऑफिस में होती है तो उसे उसी रिपोर्टर का कॉल आता है जिसने एडम का इंटरव्यू लिया था।
वह एलिस को बताती है कि एडम का इंटरव्यू अपने चैनल पर दिखाने के बाद एक लड़की का मैसेज आया था। उस लड़की ने एडम पर ब्लेम किया है कि एडम ने उसका रेप किया था। यह सुनकर एलिस चौंक जाती है और कंफर्म करने के लिए खुद उस लड़की के पास रिपोर्टर बन के जाती है। वह लड़की एलिस को बताती है कि एक रात पार्टी ख़त्म होने के बाद एडम उसे अपने घर ले गया और वहाँ उसके साथ ज़बरदस्ती रेप किया। यह जानने के बाद एलिस बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है और जब वह उस लॉक्ड कबोर्ड को खोल के देखती है तो उसे उसमें एडम की एक्स गर्लफ्रेंड एडल के काफ़ी सारे लेटर्स मिलते हैं, जिसमें एडल ने लिखा होता है कि वह उसके एग्रेसिव और शक्की नेचर की वजह से उसे हमेशा के लिए छोड़कर अपने हस्बैंड के पास जा रही है। तभी अचानक एलिस को एडम के आने की आहट सुनाई देती है और वह जल्दी जल्दी उन लेटर्स को कबोर्ड में रखती है, लेकिन फिर भी एडम को पता चल जाता है। उसके बाद एलिस एडल के घर का पता लगाती है और जब वह उसके घर जाती है तो वहाँ उसे एक बूढ़ी औरत मिलती है जो कि एडल की माँ होती है। वह एलिस को बताती है कि एडल पिछले आठ महीनों से मिसिंग है। वह एलिस को एडल की फ़ोटोग्राफ्स दिखाती है। अचानक से एलिस को उन फ़ोटोग्राफ्स में वही सेम स्टैचू वाली फ़ोटो मिलती है जैसी एडम ने उसकी क्लिक की थी। उस फोटो को देखकर एलिस बहुत ज़्यादा डर जाती है क्योंकि उसे लगता है कि एडल को एडम ने ही मारा है। फिर डरते हुए वह अपने घर जाती है। उधर एडम को लग रहा था कि एलिस उसे चीट कर रही है, इसलिए वह एलिस को रस्सी से बांधता है और उसे सवाल करने लगता है कि क्या उसका किसी और से अफेयर चल रहा है। तब एलिस बताती है कि वह जान गई है कि एडल को तुमने ही मारा है, लेकिन एडम साफ-साफ मना कर देता है। वह कहता है कि वह एडल से बहुत प्यार करता था और वह कभी भी उसे नहीं मार सकता था। इसके बावजूद भी एलिस उसकी बात पर बिलीव नहीं करती है और वॉशरूम के बहाने घर से भागकर पुलिस स्टेशन पहुंच जाती है और वहां पर पुलिस को एडम के बारे में सारी जानकारी देती है और एडम को गिरफ्तार करने के लिए कहती है। साथ ही वह केस को रीओपन करने की रिक्वेस्ट करती है, लेकिन पुलिस ऑफिसर बिना किसी एविडेंस के केस को रीओपन करने से मना कर देता है। तभी एडम भी वहां अपनी वाइफ की मिसिंग रिपोर्ट कराने आता है और वह बहुत दुखी भी होता है। यह सब एलिस एक ट्रांसपेरेंट मिरर से देख रही होती है। ऑफिसर एलिस से कहता है कि वह ज़्यादा से ज़्यादा एडम को दो तीन घंटे के लिए यहाँ पर रोक सकता है। इस बात से नाराज़ होकर एलिस वहाँ से चली जाती है और सीधे डेबोरा के घर जाती है। वहाँ वह डेबोरा से पूछती है कि क्या वह जानती है एडल पिछले आठ महीने से मिसिंग है और क्या उसका भाई एडल को मार सकता है। तो डेबोरा कहती है कि हाँ, शायद वह एडल को मार सकता है क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। यह पता चलने के बाद वे दोनों उस स्टैचू के पास जाते हैं। रास्ते में डेबोरा एलिस को बताती है कि वह अनजान लेटर्स वही भेज रही थी।
वहीं दूसरी तरफ एडम भी पुलिस स्टेशन से निकल के सीधे डेबोरा के घर जाता है, लेकिन वहाँ पर उसे कोई भी नहीं मिलता और जब वह स्टैचू वाली फ़ोटोज़ को देखता है तो वह समझ जाता है कि वे दोनों कहाँ गए होंगे और वह भी उस जगह की तरफ निकल पड़ता है। फिर जब एलिस और डेबोरा स्टैचू के पास जाते हैं तो वहाँ पर एडल की डेड बॉडी को ढूंढने लगते हैं। अचानक एलिस को एडल की लाश मिलती है और उस पर उसे वही नेकलेस मिलता है जैसा डेबोरा ने उसे दिया था, जिसे देखकर वह डेबोरा से पूछती है कि क्या ये नेकलेस तुमने एडल को भी दिया था? इसका मतलब है कि तुमने ही एडल को जान से मारा है। फिर वे दोनों आपस में फाइट करने लगते हैं। इसी दौरान डेबोरा एलिस को बताती है कि जब वह पंद्रह साल की थी तो इसी स्टैचू के नीचे वह अपने भाई एडम के साथ इंटीमेट हुई थी और तभी से वह एडम को बहुत प्यार करती है। इस वजह से उसने एडल को भी मार डाला और आज वह एलिस को ही मार देगी। जैसे ही डेबोरा एलिस को मारने वाली होती है, सडन वहां पर एडम आ जाता है और डेबोरा को थप्पड़ मारने लगता है। वह डेबोरा से कहता है कि बचपन में जो कुछ भी हुआ वह सिर्फ एक मिस्टेक थी। यह सुनकर डेबोरा को बहुत गुस्सा आता है और वह एडम को जान से मारने लगती है। तभी एलिस उसी गन से जिसे एडम ने स्टैचू के पास रखा था उससे डेबोरा को गोली मार देती है। अगली सुबह पुलिस डेबोरा के कत्ल के लिए एडम को गिरफ्तार कर लेती है। एडम को जाते हुए देख एलिस सोचती है कि काश वह उस दिन एडम से मिली ही नहीं होती तो आज उसकी लाइफ कुछ और होती। मूवी के लास्ट में दो साल बाद एलिस और एडम को एक एक्सेलरेटर में जाते हुए दिखाया जाता है और यह कमाल की मूवी यहीं समाप्त हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये मूवी एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटे के बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि आने वाली नई वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहे। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ और मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।